गौरैया चित्र जफा। इस पृष्ठ पर बेर के पेड़ दर्शाए गए हैं, जिसमें दो गौरैया को बैठाया हुआ दिखाया गया है। पृष्ठ छह। इस पूरे पृष्ठ पर चित्र दर्शाया गया है, जिसमें कि एक घर की खिड़की पर एक बहन भाई, जिसमें कि बहन बड़ी और भाई छोटा है, अपनी खिड़की से बाहर पेड़ में बहुत सी गौरैया को निहार रहे हैं। पृष्ठ सात। गोपाल और लीला अपनी माँ और पिताजी के साथ नए घर में रहने आए। वो बड़ा ही प्यारा घर था। उसमें एक बगीचा भी था। बगीचे में तरह तरह के पेड़ पौधे लगे हुए थे। बच्चों को अपना नया घर बहुत पसंद आया। वे बगीचे में खेलते, कभी पेड़ों पर चढ़ते, कभी तितलियों का पीछा करते और कुछ नहीं तो ढेर सारी चिड़ियों को देखा करते। तो उनके घर के आसपास आती थीं, जैसे मैना, बुलबुल, हुदहुद, तोते और गौरैया के झुंड। गोपाल और लीला उन्हें दूर से देखते रहते तो चिड़ियाँ अपने खेल कूद में मस्त रहती। लेकिन जैसे ही वे उनके पास जाने की कोशिश करते, चिड़ियाँ फुर्र हो जाती। गौरैयों की बात अलग थी, वे डरपोक नहीं थीं। चाहे कोई आए जाए, वे हमेशा पेड़ों पर उचकती और चहकती रहती। चलो, हम चिड़ियों के लिए कुछ खाना डालते हैं, तब वे उसे खाने के लिए यहाँ आएँगी, लीला ने कहा। हाँ हाँ चलो ऐसा ही करते हैं, गोपाल बोला। वे रसोई में जाकर डिब्बों को देखने लगे। तुम्हें यहाँ से क्या चाहिए? माँ ने उन्हें डिब्बों को यहाँ वहाँ रखते देख पूछा। पृष्ठ आठ, इस पृष्ठ पर एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें आसमान में बहुत सारी रंग बिरंगी चिड़ियों को उड़ते दर्शाया गया है और नीचे झाड़ियों का झुंड है। थोड़े से चावल, बिल्कुल थोड़े से चावल माँ, लीला बोली। तुम्हें चावल किस लिए चाहिए? माँ ने पूछा। हम चिड़ियों को चावल खिलाना चाहते हैं, लीला ने कहा। माँ ने उन्हें थोड़े से चावल दे दिए और बच्चे उन्हें तुरंत लेकर बाहर भागे। पृष्ठ नौ। लीला और गोपाल ने बगीचे में चावल बिखरा दिए और चिड़ियों की राह देखने लगे। शुरू में तो चिड़ियों की हिम्मत नहीं हुई कि वे आकर चावल चुग लें। फिर एक नन्ही गौरैया नीचे आई। उसने अपने दाएँ बाएँ देखा और जल्दी से एक चावल के दाने पर चोंच मारी और पेड़ पर जाकर बैठ गई। उसके बाद एक और आई। फिर कई गौरैया आकर चावल चुगने लगी। इस पृष्ठ पर एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें लीला और गोपाल अपने घर के आँगन में बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं और बहुत सारी गौरैया उनके आसपास हैं, जिनके लिए उन्होंने दाना डाला है और एक कटोरी में पानी भी रखा हुआ है। पृष्ठ दस।
चावल खत्म करने में उन्हें अधिक समय नहीं लगा। दोबारा पेड़ की डालियों पर बैठकर वे खुशी से चहचहाने लगीं। बच्चों ने थोड़ा चावल और डाला। गौरैया फिर से नीचे आई, पर चावल बच्चों के बहुत पास बिखरे हुए थे। कुछ देर तो गौरैया ने इंतज़ार किया, लेकिन फिर वे धीरे धीरे आगे आईं और चावल चुगने लगीं। अगली बार बच्चों ने बरामदे में चावल डाले। अब तक गौरैयों का हौसला बढ़ गया था। वे बरामदे में भी जा पहुँची और सारे चावल खा गईं। दूसरे दिन सुबह गोपाल और लीला जब घर से बाहर आए तो देखा कि बगीचे में गौरैया ही गौरैया थी। कुछ पेड़ों पर बैठी थीं, कुछ ज़मीन पर। कुछ चहचहा रही थीं तो कुछ इधर उधर उड़ रही थीं। पहले की तरह बच्चों ने चावल डाले, जिन्हें उन्होंने इस बार भी चुग लिया। जब बच्चे घर के अंदर गए तो कई गौरैया उनके पीछे पीछे उड़कर आ गईं। बच्चे बड़े खुश हुए और उन्होंने कमरे के फर्श पर चावल डाल दिए। गौरैयों ने उन्हें भी चट कर लिया और ऐसे चूं चूं ची ची करने लगी, मानो कह रही हूँ, और चाहिए, थोड़ा और चाहिए। माँ ने भी गौरैयों की खूब खातिर की। उन्होंने न सिर्फ़ बच्चों को चावल ले जाने दिए, वरन उन्हें गौरैयों को खिलाने के लिए बचा हुआ खाना भी दे दिया। अब तो गौरैयों का पूरा झुंड ही आ धमका। वे घर के भीतर आती, बाहर जाती, कमरों में उड़ती फिरती, कहीं भी बैठ जाती और अपनी बोली में जाने क्या क्या कहती। कुछ ही दिनों में उनका घर घर नहीं रहा, गौरैया कॉलोनी बन गया। गौरैयों ने घर के अंदर घोंसला बनाना शुरू कर दिया। पृष्ठ ग्यारह। अपने घोंसलों के लिए चोंच में दबाकर कभी वे घास लाती, कभी पंख तो कभी टहनियाँ। गौरैयों के एक जोड़े ने अलमारी के ऊपर अपना घोंसला बनाया। दूसरे जोड़े ने माँ के पलंग के ऊपर लगे पंखे पर ही घोंसला बना लिया। तीसरे जोड़े ने पिताजी की ड्रेसिंग टेबल ही चुन ली। जल्दी ही घर में जगह जगह गौरैयों के घोंसले बन गए। जब पूरी गौरैया कॉलोनी बन रही थी तो घर में घास फूस तो गिरना ही था। कई बार कमरे ऐसे गंदे लगते जैसे कई दिनों से उनकी सफ़ाई ही ना हुई हो। इस पृष्ठ पर एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें पिताजी को अपनी ड्रेसिंग टेबल के आगे अपने सिर पर हाथ रखे हुए दर्शाया गया है और ड्रेसिंग टेबल के अगल बगल गौरैयों को दर्शाया गया है। एक गौरैया ड्रेसिंग टेबल पर बैठी है। पृष्ठ बारह। माँ इस बात से जरा भी खुश नहीं थी। जब खाना परोसा जाता तो गौरैया का झुंड घर के लोगों के खाने के लिए मेज पर बैठने से पहले ही वहाँ जमा हो जाता। वे प्लेटों में चोच मारती और चोच में भरकर खाना भी साथ ले जाती। कुछ गौरैया पानी पीने के लिए कांच के गिलासों पर बैठ जाती। माँ इन मेहमान चिड़ियों से परेशान हो गई थीं।
माँ को घर साफ़ रखने में दिक्कत होने लगी थी। परेशानी बढ़ने की वजह से अब पिताजी भी थोड़ा चिढ़ने लगे थे। गोपाल और लीला को बहुत दुख हुआ। उन्हें लगा कि इन चिड़ियों को घर में लाकर उन्होंने गलती की है। तब माँ, पिताजी, गोपाल और लीला ने सोचा कि इस तरह से गौरैयों को रख पाना संभव नहीं है। माना कि उन्हें सारे जानवरों और पक्षियों से प्यार है और उन्हें गौरैयां अच्छी लगती हैं, मगर इतनी सारी गौरैयों के साथ तो नहीं रहा जा सकता। उन्होंने गौरैयों को घर से बाहर भगाने का निश्चय किया। कोई भी गौरैयों को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था। वे तो केवल उन्हें डराकर घर से बाहर करना चाहते थे। इसीलिए लीला, गोपाल, माँ और पिताजी ने झाड़ू, तौलिए, डालियाँ और लकड़ियों के साथ चिड़ियों के ऊपर धावा बोल दिया। पृष्ठ तेरह। इस कमरे से उस कमरे तक इन चिड़ियों का पीछा किया गया, मगर गौरैया भी कम न थीं। अगर उन्हें दरवाजे से निकाला जाता तो वे रोशनदान से भीतर आ जाती। पंखे पर से उड़ाया जाता तो वे कमरे की छत पर बनी कड़ियों में छिप जाती। गौरैयों को भगाने का परिवार का अथक प्रयास सफल नहीं हो रहा था और इस वजह से पिताजी का गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा था। उन्होंने दो तौलिए लिए और उन्हें हवा में घुमा घुमा कर इन चिड़ियों को भगाने लगे। वे तेज़ी से दूसरे कमरे में चली गईं, लेकिन माँ उनके पीछे झाड़ू लेकर भागी। लीला और गोपाल भी एक कमरे से दूसरे कमरे तक इन चिड़ियों का पीछा कर रहे थे। इस पृष्ठ पर एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें लीला, गोपाल व उनके माता-पिता अपनी डाइनिंग टेबल पर खाना खाने बैठे हैं, जिसमें कि गौरैयों को कोई तो उनकी चेयर पर बैठी है, कोई टेबल पर और कोई फर्श में, और कोई उनके ग्लास से पानी पीते हुए दर्शाई गई है और एक चिड़िया तो उसके पिताजी के नज़दीक से उड़ रही है। पृष्ठ चौदह। परिवार की सारी सेना शू शू और हुश हुश की आवाज़ करती हमला करती रही। आखिर चिड़ियों को समझ आ गया कि यहाँ खतरा है। वे एक एक करके बाहर जाने लगीं। उन्होंने सारे दरवाजे और खिड़कियाँ बंद कर दी। पिताजी ने एक लंबी सीढ़ी लगाकर रोशनदानों को भी बंद कर दिया। कुछ चालाक गौरैया जो घर में छिप गई थीं, बाहर निकल आईं, पर सबने उन पर फिर हमला बोल दिया और उन्हें भी घर से बाहर भागना पड़ा। इसके बाद गौरैया बरामदे तक तो आईं, अंदर झांका भी, लेकिन घर के भीतर आने की उनकी हिम्मत नहीं हुई। लेकिन वे बगीचे में और घर के बाहर तो आ ही रही थीं। चिड़ियों को बगीचे में बैठा देख पिताजी ने सोचा कि अच्छा यही होगा कि उन्हें वहाँ से भी भगा दिया जाए।
इस पृष्ठ पर दाहिनी तरफ़ एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें पिताजी को हाथ में कपड़ा लिए हुए उन्हें चिड़ियों को भगाते हुए दर्शाया गया है और ऊपर पंखे में दो चिड़ियों को उड़ते हुए दर्शाया गया है। और इधर गोपाल भी हाथ में कपड़ा लिए उन्हें उड़ा रहा है। पृष्ठ पंद्रह। अच्छा यही होगा कि उन्हें वहाँ से भी भगा दिया जाए। फिर उन्होंने ऐसा ही किया और इन चिड़ियों को कहीं भी रहने नहीं दिया गया। अगले दिन घर सूना सूना लगने लगा। न कहीं परों की फड़फड़ाहट थी, न ही कहीं कोई चहचहाहट। सारी हलचल खत्म हो गई थी, मानो किसी के पास बात करने के लिए कुछ बचा ही न हो। हर ओर एक उदासी छा गई थी। लीला और गोपाल तो एकदम चुप चुप रहने लगे थे। माता पिता ने उनका दिल बहलाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उनकी उदासी दूर नहीं हुई। उन्हें चिड़ियों की याद आ रही थी, लेकिन वे जानते थे कि इतनी सारी गौरैयों के साथ घर में रहना संभव नहीं है। बच्चों के लिए वे बहुत ही उदासी भरे दिन थे। इस पृष्ठ पर दाहिनी तरफ़ एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें माँ और पिताजी अपने अपने हाथ में झाड़ू लिए हुए चिड़ियों को उड़ाते हुए दर्शाए गए हैं, जबकि गोपाल और लीला भी उन चिड़ियों को उड़ाते हुए दर्शाए गए हैं। पृष्ठ सोलह, वे अपने घर के बाहर बैठ जाते और चिड़ियों को देखते रहते। वे देखते कि बगीचे के बाहर बाड़ों और पेड़ों पर गौरैया बैठी हैं। क्यों न चिड़ियों को वहीं बाड़ों पर चावल डाल दें? एक दिन लीला ने गोपाल से पूछा, नहीं नहीं, माँ हमें ऐसा करते देख लेंगी तो नाराज़ हो जाएँगी। गोपाल ने जवाब दिया। माँ ने उनकी बातें सुन ली। वो बोली, स्टोर में गत्ते का एक पुराना डिब्बा पड़ा है, उसे बाड़ के पास बाँध दो और उसके अंदर चावल रख दो। बच्चे खुशी से झूम उठे। उन्हें फिर से गौरैयों के लिए कुछ करने का मौका मिल रहा था। माँ ने जैसा उनसे कहा था, उन्होंने वैसा ही किया। उसके बाद वे दूर बैठ बहुत उत्सुकता के साथ देखने लगे। गौरैयों के एक जोड़े ने डिब्बे में रखे चावलों को देखा। जोड़ा वहाँ आया और चावल चुगने लगा। उसे डिब्बा बहुत ही आरामदायक लगा और उन्होंने उसके अंदर अपना घोंसला बना लिया। कुछ ही दिनों बाद लीला और गोपाल को डिब्बे में गौरैया के दो बच्चे दिखाई दिए। उनके माता पिता उन्हें बहुत प्यार से खाना खिला रहे थे। बच्चे बहुत खुश थे और गौरैया भी, क्योंकि वे उनके बीच वापस आ गई थीं। इस पृष्ठ पर बाईं तरफ़ के ऊपर कोने में एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें चिड़ियों के लिए पेड़ पर एक डिब्बा रखा हुआ है और उनमें भी खाने बने हुए हैं और वहाँ पर बहुत सारी गौरैया उड़ रही हैं, कोई बैठी हुई हैं।
इसी तरह इसी पृष्ठ के दाहिनी कोने में नीचे की तरफ़ एक खिड़की दर्शाई गई है, जिसमें कि बच्चे अंदर से उन चिड़ियों को निहार रहे हैं। पृष्ठ सत्रह।